हाय फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे vacuum cleaner को आप कैसे सही कर सकते हैं और इसमें स्विच जब ख़राब हो जाता है तो उसको आप कैसे चेंज कर सकते हैं। दोस्तों, इसके अलावा इसमें पीवीसी भी होती है जिससे इसकी स्पीड कंट्रोल होती है। ज़्यादा कुछ नहीं होता है, इस एक मोटर होती है इसके अंदर और एक पीसीबी होती है जिससे इसकी स्पीड कंट्रोल होती है और एक स्विच होता है जो ऑन ऑफ करने वाला होता है। तो दोस्तों, आज हम इसको चेक करेंगे और इसमें चेक करेंगे इसमें फॉल्ट क्या है। ये बंद आया था हमारे पास, बिल्कुल बंद था। हम इसको मतलब खोल कर देखेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो दोस्तों, इसमें ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं आती है, फिर भी हम खोल कर देखेंगे क्या प्रॉब्लम है ना है। तो दोस्तों, आइए शुरू करते हैं वीडियो।
तो दोस्तों सबसे पहले आपको इसके पीछे से यहाँ पर पेच लगे हुए हैं, एक दो तीन, और ये तीन पेच हैं, इनको खोल लेंगे। और इसके अलावा मैं बताऊंगा आपको दो पेच और हैं जो आपको खोलने होंगे। एक पेच यहाँ पर होता है, ये हमने पहले ही खोल रखा है, और दो पेच इसमें होते हैं यहाँ पर। उससे पहले आपको इसका ढक्कन इस तरह निकालना है, ऊपर का ये ईयर बैग वाला, ये आसानी से ये निकल जाएगा। निकलने के बाद दो पेच यहाँ पर हैं दोस्तों, आप देख सकते हैं, एक इधर है और एक उधर है। ये दो पेच हैं। दो पेचों को इनको जब आप खोल लेंगे तो ये इसके दो पार्ट हो जाएंगे, आप देख सकते हैं। उससे पहले हम डस्ट बैग हटा लेते हैं, बहुत ज़्यादा इसमें डस्ट भरी हुई है, और इसको हम साइड में रखते हैं। और दोस्तों इसके बाद आप यहाँ से इसको इस तरह करेंगे तो इसके दो पार्ट हो जाएंगे और ये अलग से खुल जाएगा। दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा डस्ट इसके अंदर भरी हुई है, और ये इसका स्विच है और ये इसकी वायर है और स्प्रिंग सिस्टम जो मतलब रोल इसके अंदर हो जाती है। दोस्तों कई बार आपका ये रोल काम नहीं करता है तो इसमें आप कुछ ना कुछ लूजिंग छोड़ देते हैं या कोई कमी छोड़ देते हैं जिसकी वजह से ये आपका वापस नहीं जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं सबसे पहले इसकी इसको थोड़ा साफ़ करूँगा और उसके उसके बाद हम इसका वायर लगाएंगे बोर्ड में। और बोर्ड में वायर लगाने के बाद मैं इसका स्विच को चेक करूँगा और स्विच चेक करने के बाद हम आगे की कार्रवाई करेंगे। दोस्तों इसमें ये पीसीबी है छोटी सी, इसका काम सिर्फ इतना ही है कि ये स्पीड को कम ज़्यादा करती है। एक मॉसफेट लगा हुआ है, आईसी है और कुछ ट्रांजिस्टर वगैरह लगे हुए हैं, कैपेसिटर वगैरह लगे हुए हैं, इनसे इसकी स्पीड कंट्रोल होती है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं बोर्ड में लगा देता हूँ इसका प्लग। ये प्लग मैंने यहाँ पर लगा दिया है और अब मैं इसको ऑन करूँगा और फ़िलहाल इसमें कुछ भी नहीं आ रहा है। और अब हम टेस्टर से इसकी लाइट चेक करते हैं तो आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर मैं टेस्टर लगा रहा हूँ तो आप यहाँ देखें टेस्टर फुल जल रहा है, इस साइड में फुल जल रहा है और दूसरी साइड में हम लगाएंगे यहाँ पर नहीं जल रहा है। और स्विच इसका ऑन है, दबा हुआ है स्विच, यहाँ पर ये काम नहीं कर रहा है, तो इसका स्विच ही ख़राब है। इसके अलावा स्विच सही होता है तो आप स्विच को डायरेक्ट करके चेक कर सकते हैं एक वायर की मदद से।
अभी मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। और साइड में जो इसका वॉल्यूम वाला सिस्टम है, मतलब कम ज़्यादा करने का, तो वहाँ पर आपको लाइट दिख रही होगी नीली वाली। और दोस्तों इसका स्विच ख़राब था, स्विच के अलावा पीसीबी में प्रॉब्लम आती है तो हम इस स्विच को चेंज करेंगे। उससे पहले हम इसके पार्टों को सबको साफ़ करते हैं, फिर आगे हम आपको बताएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर सारे पार्ट मैंने लगभग साफ़ कर लिए हैं और इसका स्विच भी मैंने चेंज कर दिया है। अगर आप चाहें तो इसको भी रिपेयर कर सकते हैं। इसको आप अच्छे से साफ़ कर लें स्विच को, और मतलब चाहे तो आप इसको किसी लिक्विड में पेट्रोल वगैरह से धो कर सुखा सकते हैं, उससे भी ये सही हो जाता है। बाय the way कुछ परसेंट होता है कि ये ख़राब हो, क्योंकि इसके अंदर भी डस्ट चली जाती है तो इसके पॉइंट काम नहीं करता है। तो यहाँ पर मैंने लगभग ये सारे साफ़ कर लिए हैं और ये इसका रोल सिस्टम है, ये काम कर रहा है। इसमें स्प्रिंग सिस्टम होता है, अगर आप इसको खोलते हैं, पूरा खोलते हैं और फिर दोबारा से लगाते हैं, कोई चीज़ इसमें रह जाती है जिसकी वजह से प्रॉपर काम नहीं करता है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने इसकी जाली सारी निकाली है, सो ये साफ़ की हैं और इनको आपको इस तरह लगाना है जैसे हमने खोला था उसी तरह की, उसी तरीके से हम इसको वापस सेट करेंगे। दोस्तों vacuum cleaner को जब समय समय पर साफ़ करते रहें, अगर आप इसको कम साफ़, कम टाइम पर साफ़ करते हैं तो इसका जाली वगैरह रुक जाती है, जिससे इस पर लोड होता पड़ता है और इसकी मोटर गर्म होती है। और यहाँ पर हम इसको जैसे हमने खोला है वैसे हम इसको सेट कर देंगे और लास्ट में मैं आपको दिखाऊंगा इसमें स्विच आप कैसे चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जाली हमने यहाँ पर लगा दी है और इसके बाद हम आपको लगा के दिखाएंगे इसका स्विच। और ये स्विच मैंने इसका नया लिया है, अगर आप चाहें तो पुराने को भी रिपेयर कर सकते हैं अगर आप कोशिश करें तो, लेकिन मैंने यहाँ पर चेंज कर दिया है। और यह अभी मैं आपको लगा कर इसको चेक करा के दिखाऊंगा। और इसके दो पॉइंट है और एक बार आप ट्राई करें, जब भी स्विच ख़राब होता है तो इस तरीके का इसको पेट्रोल से साफ़ करें, अच्छे तरीके से पेट्रोल साफ़ करके सुखाकर और फिर आप इसको लगा के देखें, हो सकता है क्योंकि इसके अंदर डस्ट घुस जाती है जिससे ये पॉइंट काम नहीं करता है। और यहाँ पे एक पीसीबी है, पीसीबी के बारे में हम बात करते हैं तो स्विच में लगा देता हूँ। पीसीबी के बारे में आपको बताता हूँ दोस्तों, इसका मॉसफेट ख़राब हो जाता है तो ये वर्क नहीं करता है। इसमें लाइट तो आ जाती है लेकिन ये वर्क नहीं करेगा। तो इसमें यहाँ पर आपको इसका मॉसफेट चेक करना है, नंबर भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। मैंने इससे पहले इस, इसी vacuum cleaner की वीडियो बनाई थी जिसमें इसका मैंने मॉडल नंबर बताया था, मतलब इसका जो मॉडल नम, इसका नंबर है मॉसफेट का, वो नंबर बताया था। और एक इसमें आईसी है, फंक्शन आईसी, जिससे ये स्पीड को कंट्रोल करता है। तो इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, अलग से भी मिल जाती है। और आप यहाँ देख सकते हैं। और इसके अलावा एक वायर होता है, इनको सारी चीज़ को आप चेक कर लेंगे, उसके बाद आप इसका बहुत ही ईजीली आप इसका फॉल्ट जान सकते हैं। और इसका यह स्विच मैंने यहाँ पर लगा दिया है। और अब स्विच लगाने के बाद दोस्तों अब फिर हम वापस से इसको चेक करेंगे, मतलब इसको सेट करेंगे। और सेट करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं ये मैंने अलग हटा हुआ था इसका, आ, मतलब जिससे हम इसको कम ज़्यादा करते हैं। जैसे हमने कनेक्टर हटाए थे आप यहाँ देख सकते हैं, उसी तरीके से आपको कनेक्टर लगा देने हैं। और ये कनेक्टर बिल्कुल एक दूसरे में अलग से नहीं लग सकते, मतलब आपने हटा दिया और आपको ध्यान नहीं कौन सा कहाँ लगेगा, तो इनके सब के साइज़ अलग हैं, ये मतलब एक दूसरे में नहीं लग सकते। तो इस तरीके से ये आपको इसको सेट कर देना है। और सेट करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं ये सेट कर दिया। और इस पर जब आप पेच वगैरह कसें तो इसमें अच्छे से कसें, लूज बिल्कुल भी ना छोड़ें। अगर आप लूज छोड़ते हैं तो डस्ट इसके अंदर जा सकती है, इसमें आपको प्रॉब्लम आ सकती है। तो यहाँ पर मैंने इसमें ये टाइट कर दिया है और इस पर मैं यहाँ पर पेच कस दूंगा। आप यहाँ देखें ये पेच मैं यहाँ पे रखे हुए हैं, मैं इनको कस दूंगा। और कसने के बाद दोस्तों आप देखें, कसने के बाद दोस्तों फिर हम इसके पीछे वाले पेच कसेंगे और फिर इसका ढक्कन लगा देंगे। और इस तरह इसका मतलब ये vacuum cleaner आपका ठीक हो जाता है। और ज़्यादा कुछ नहीं है। मेरे पास कई कमेंट आए थे पहले भी vacuum cleaner को लेकर, तो इसमें अलग-अलग मॉडल होते हैं, तो अलग-अलग मॉडल के अलग-अलग पीसीबी और मॉसफेट हो सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहें तो कोशिश करके इसके मॉसफेट चेंज करके, अगर किसी का पीसीबी में फॉल्ट होती है तो उसको चेंज करके सही कर सकते हैं। और यहाँ पर हम इसको टाइट कर देंगे और आप यहाँ पर जब ये टाइट हो जाएगा तो आप देख सकते हैं ये हमने टाइट कर दिया है। और जितने भी हमने सारे इसके पेच वगैरह खोले थे सब हम इसको वैसे उसी तरीके से फिक्स कर देंगे। दोस्तों यहाँ पे मैंने इसके व्हील भी खोल लिए थे और मैं मैंने ये इसलिए खोले थे, मैं कंफ्यूज था कि हो सकता है इसके पीछे इसके कुछ पेच वगैरह हों, लेकिन इसके पीछे कोई इसका पेच वगैरह नहीं होता है। इनको खोलने की आवश्यकता नहीं है और इनको वैसे के वैसे ही मैं टाइट कर देता हूँ जैसे मैंने इसको इनको खोला था। आप देख सकते हैं। और ये इनको हमको सबको हम लगा देंगे, ये ये लगा देंगे। इसके बाद यह आपका पीछे का यह है जाली जहाँ से ये मतलब डस्ट खींच के बाहर फेंकता है, तो इनको आपको इस तरीके से लगाना है। और इनको भी अच्छे से साफ़ कर लें आप, चाहे तो मतलब अच्छे से फटकार के पानी से धो के और अच्छी तरीके से प्रेशर से धो के सुखा कर फिर काम में आप ले सकते हैं इनको। और ये इस तरह लग जाएगा और पीछे इसके ये ढक्कन इस तरीके से लग जाएगा, आप लगा सकते हैं। ये लग गया है ढक्कन और ये सेट हो गया है, आप देख सकते हैं।
अब हम इसका डस्ट बैग लगाएंगे और इसका ऊपर का ढक्कन लगाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे डस्ट बैग भी मैंने साफ़ कर लिया है। पहले आपने देखा होगा इसकी हालत कितनी भद्दी हुई थी, मतलब बहुत ज़्यादा गंदा हुआ हो रखा था। हमने इसको अच्छे से साफ़ किया है और उसके बाद इसकी हमने धुलाई भी की कर दी है। और इसको इसी तरीके से आप लगा लेना है जैसे आप लगाते हैं। और फिर इस डस्ट बैग को हम यहाँ पर इसी तरीके से लगा देंगे जैसे हमने इसको खोला था। ये डस्ट बैग आपका लग गया है और इसके बाद हम इसका ऊपर वाला जो ढक्कन है उसको हटाएंगे, वो सॉरी उसको लगाएंगे। आप देखें किस तरह आप इसको लगा सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है इसके लॉक को ज़्यादा दबाएं नहीं। अगर आप इसमें ज़्यादा दबाव दबाव देते हैं तो ये टूट भी सकते हैं। इनको आपको इजीली तरीके से और बड़े आसानी से लगाना है। ज़ोर आजमाइश ना करें बिल्कुल भी, क्योंकि ज़ोर आजमाइश आप करेंगे तो ये लॉक टूट गया तो आपका vacuum cleaner cleaner ख़राब हो सकता है। तो यहाँ पर आप देखें किस तरीके से मैं लगा रहा हूँ, आप यहाँ देखें। और इस तरीके से लगाकर आप हल्का सा ये अंदर की तरफ जाएगा तो आप देख सकते हैं। आप थोड़ा सा प्रेस करें नीचे की तरफ और इस तरीके से ये लग जाएगा और ये आपका ढक्कन लग चुका है। और दोस्तों ये आपका vacuum cleaner कंप्लीट हो गया है, सही हो गया है, कोई परेशानी नहीं है। इसके अलावा अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप हमसे कमेंट के ज़रिए पूछ सकते हैं।
तो दोस्तों आपने देखा, मैंने आपको बताया vacuum cleaner को आप कैसे सही कर सकते हैं। अगर इसके अलावा आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट करें, हम उसका जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।